Welcome to my nutritious recipes. आज हम बनाने जा रहे हैं गोंद के लड्डू। ये देखिए, मैंने पैन में घी गरम करने को रखा है और ये गोंद लिया है। इसके छोटे छोटे पीस किए हैं मैंने। अगर आपके पास में बड़ा गोंद है तो मिक्सी में या फिर किसी से भी पीस के आप उसे छोटे पीसेस में कर कन्वर्ट कीजिए। उसके बाद इस ऐसे इस तरह से फ्राई कीजिए तो हमारा गोंद कभी भी कच्चा नहीं रहेगा। ये देखिए, घी थोड़ा सा गर्म हो फिर हमें आंच को धीमी कर देनी है और उसमें अच्छे से फैला देना है गोंद को। जैसे मैंने डाला है वैसे आप डालेंगे तो आपका गोंद कभी भी कच्चा नहीं रहेगा। इसी तरह से हमें सारा गोंद फ्राई करना है और एक डिब्बे में भर के रख देना है। अब हम पैन में घी लेंगे। एक बोल घी लिया है, देसी घी मैंने, और इसमें हम डालेंगे दो बोल गेहूं का आटा। एक बोल घी में दो बोल गेहूं का आटा लगता है। अब हमें इसे अच्छे से रोस्ट करना है। जब तक गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता हमें धीमी आंच या तो थोड़ी सी मीडियम रख सकते हैं आप, बीच बीच में आपके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं आप। इसे हिलाते भी रहना है, नहीं तो वो नीचे से चिपक जाएगा और जल जाएगा। जितना धीमी आंच पर हमारा घी और आटा सिकता है उतना ही अच्छा टेस्ट भी आता है और खुशबू भी आती है। जब ये गोल्डन ब्राउन सिक जाएगा तब हमें इसे गैस पे से नीचे उतार देना है। ये देखिए, मैंने ज़्यादा घी नहीं डाला है इसमें। अब हम इसे गैस पे से नीचे ले लेंगे और पंद्रह मिनट के लिए इसे ठंडा होने देंगे। अब अंगुली से टच करके देख सकते हैं कि अगर ये ठंडा हो गया है, थोड़ा नॉर्मल गर्म रहा है, तभी हम उसमें शक्कर डालेंगे। दो बोल आटा में हमें एक बोल शक्कर डालनी है। बूरा शक्कर ली है मैंने यहाँ पर। देखिए पंद्रह मिनट हो गए हैं अब हमारे। अब हम डालेंगे इसमें शक्कर। अगर आप कम मीठा खाते हैं तो एक बोल से थोड़ी सी कम भी ले सकते हैं। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हमें इसमें गोंद का हमारा पीसा हुआ जो हमने गोंद फ्राई किया था वो डालना है। आप चाहें तो कुछ और भी ऐड कर सकते हैं, बादाम रोस्ट करके भी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर कुछ भी ऐड नहीं किया है। अपनी मनपसंद ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं।
पर ये Paryushan recipe है तो इसमें सिर्फ बादाम ही यूज़ में आ सकती है, इसलिए मैंने अभी कुछ भी यूज़ नहीं किया है। अब मैं इसमें गोंद मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए कितने मोती जैसे फ्राई हुए हैं हमारे गोंद के पीस। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हमें इसके लड्डू बांधने हैं। लड्डू आप अपने साइज़ और अपने शेप के हिसाब से कुछ भी बांध सकते हैं। अगर आप चाहें तो एक डिब्बे में ऐसे भी जमा करके बर्फ़ी भी कट कर सकते हैं, वो भी काफ़ी टेस्टी लगेगी। अभी यहाँ पर मैंने लड्डू बनाए हैं और थोड़े बड़े-बड़े बनाए हैं। हमारा आटा अच्छे से मिक्स हो गया है। एक बात का हमें हमेशा ध्यान देना है कि गोंद डालने के बाद हमें उसे हल्के हाथों से मिक्स करना है ताकि गोंद के पीस रहे अच्छे से। अब हम इसके लड्डू बना करके सर्व करेंगे। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। Thanks for watching.